आप सभी सगा पाड़ियों को SANJU WADIWA की ओर से सादर सेवा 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 जोहार। मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ मसराम गोंडी कीबोर्ड के जो पांचवी लाइन है, या हम जो अभी तक part one, part two, part three, part four, चार भागों में जो अलग-अलग कीबोर्ड को समझाने का मैंने प्रयास किया हूँ, उसी का अगला जो भाग है पांचवा भाग, जिसमें आप अभी आप कीबोर्ड में देख पा रहे होंगे कि पांचवा जो लाइन है, सॉरी चौथा जो लाइन है उसमें एरो का निशान है, है ना। एरो का पहला निशान है, चौथी लाइन में पहला जो एरो का निशान है उसको टच करने के बाद हम जो है उसके बाद जो इसमें कीबोर्ड बटन्स हैं वो किस तरह से काम करेंगे। तो इसके बाद जो है सबसे ऊपर है ना, आ, जिस सबसे ऊपर जो है इसमें आ, जो बटन्स दिए हैं उनके बारे में हम जानेंगे। तो आ, निवेदन है जो पहली बार वीडियो देख रहे हैं मेरे चैनल में, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंचे और आप हर वीडियो को मेरे चैनल में देख सकें। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, आ, पहला जो इसमें बटन है ये कब आता है, जब आप ये जो चौथी लाइन में तीर वाला जो बटन है उसको आप टच करेंगे तो इस तरह से आगे जो है और भी बटन इसमें हैं वो दिख रहे हैं। तो इसमें देखिए पहला जो है सबसे ऊपर वाली लाइन में है ना, ये है, है ना। जैसे कोई भी लिखते हैं हम आ, आ, बहुत सारी जगह इसका आ, जो है प्रयोग किया जाता है, है ना। जैसे हे, अरे, तो ऐसे जो इस विस्मय आदि बोधक चिन्ह इसको हिंदी में बोलते हैं, तो उस तरह से ये निशान होता है। उसके बाद एट, एट द रेट कहीं लगाना है आपको तो उसके लिए है। उसके बाद ओम है और ये रा जो रुपीज़ के लिए होता है, है ना। और फिर ये स्वास्तिक बना हुआ है, बीच में ये देखिए खाली निशान है। इसका बहुत, बहुत सारे साथियों को नहीं पता है इसका क्या प्रयोग किया जाता है, तो उनको मैं बताना चाहूँगा कि जैसे कोई भी शब्द है, आ, शब्द नहीं, कोई भी का खा गा से लेके अन्य जो व्यंजन है उसको आधा करने के लिए, एक तो हलंत लगा हुआ आता है, लेकिन उसका, उसमें जो एक आड़ी लाइन लगी रहती है उसको मिटाने के लिए यह बटन काम आता है। जैसे मैं यहाँ पर लिखूँगा का है, का, और ये जो स्वास्तिक के बगल में जो बटन है इसको मैं सबसे ऊपर वाली लाइन में जो स्वास्तिक के बगल में बटन है खाली दिख रहा आपको, उसको मैं दबाऊंगा तो इस तरह से जो है वो आधा हो जाता है। कोई सा भी व्यंजन कोई भी हो, का से लेके आगे जितने भी जो व्यंजन हैं किसी का भी आप इस तरह से उसको दबाने के बाद ये स्वास्तिक के बगल वाला बटन दबाएंगे तो वो आधा अक्षर, आधा वर्ण हो जाता है, आधा व्यंजन हो जाता है, है ना। जैसे आधा का हो गया ये, उसी तरह से है ना आधा वा लिखना है तो इसी को मैं दबाऊंगा, ये आधा वा हो गया। तो इस तरह से जो आप इसको आधा लिख सकते हैं। उसके बाद ये दिया है, ये जैसे कोई भी चीज़ आप लिख रहे हैं, डिज़ाइन यहाँ पर लिखना है, इसके बाद कुछ लिखना है इस तरह से, और फिर ये तो इसमें जो है इसके लिए आप इसको प्रयोग कर सकते हैं। देखिए ऐसे बीच में लिखने के लिए है ना, तो उसके लिए होता है ये। और अगला जो बटन है वो है इस तरह से, ये फ्लावर जैसा। तो ये अभी जो मैंने बताया इसके पहले वो भी उसी तरह से प्रयोग कर सकते हैं। और अगला है कोष्टक का। कोष्टक का आप सभी को पता है, है ना, ये इस तरह से। और आगे के जो दो खाली बटन हैं, अभी ये आ, किसी भी तरह से इसका कोई प्रयोग नहीं हो रहा है, है ना, आप देख रहे होंगे। और अगला जो है इसमें ये कट का बटन है। कट यानी किसी चीज़ को काटना है तो उसके लिए ये बटन होता है, है ना। ये देखिए ये है ना, तो इस तरह से जो है आप इसको प्रयोग कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा, समझ में आया होगा कि किस तरह से ऊपर वाले जो लाइन है, है ना, इसको आप जैसे कि मैंने पहले जो बचाया है चार भाग, तो ये पांचवा भाग पांचवी लाइन कह सकते हो, है ना। और लेकिन दूसरी बार ये खुलता है तो सबसे ऊपर एक नंबर भी कह सकते हो। जब एरो का दबन बटन दबाते हैं आप तो इसमें इस तरह से जो है सबसे ऊपर की लाइन है ना। तो आप सभी को समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप सभी वीडियो को लाइक करें, और कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आई हो या किस तरह की वीडियो चाहते हैं उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे सगा पाड़ियों के बीच में इसको शेयर करें। आप सभी का अंत तक वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। सादर सेवा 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 जोहार।